Hello students, good morning and welcome to my YouTube channel the Educationist. मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त and your chemistry teacher arshad inam, और स्वागत है आप लोगों का आज की इस वीडियो में, जिसमें आज हम पढ़ने वाले हैं colligative properties. Colligative properties जो लिक्विड लिक्विड या सॉलिड लिक्विड solutions होते हैं उनकी properties होती है। चलिए without wasting the time let's start. तो बच्चों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आज का हमारा जो टॉपिक है वो है colligative properties. तो सबसे पहले मैं colligative properties को एक्सप्लेन करना चाहूँगा। Colligative properties are those properties of the solutions which depends upon the number of the solid solute particle. किसी भी सॉल्यूशन के अंदर जो number of the solid solute particles होते हैं उनके ऊपर जितनी भी properties होती हैं वो सारी colligative properties कहलाती हैं। और बेसिकली ये properties चार होती हैं। सबसे पहले नंबर एक, relative lowering of vapour pressure of the solvent. Number two, depression of freezing point of the solvent. Number three, elevation of boiling point. And number four, osmotic pressure. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर दी हुई number one, number two, number three, number चार। तो बेसिकली ये चार properties होती हैं जो colligative properties होती हैं। आ, इनको बेसिकली अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए सबसे पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन और सॉल्वेंट। देखिए, आपको प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किसी भी सॉल्यूशन का जो वेपर प्रेशर होता है वो सॉल्वेंट के कंपैरिजन में बहुत कम होता है, यानी कि हम कह सकते हैं कि सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर सॉल्वेंट के कंपैरिजन में कम होता है। तो वेपर प्रेशर सॉल्यूशन का कम हो जाने की वजह से बहुत सारी ऐसी properties होती हैं जो कि अफेक्ट होती हैं, यानी कि जो चेंज हो जाती हैं, जिनके अंदर कुछ बदलाव आ जाते हैं, उन्हीं properties को हम यहाँ पर colligative properties कहेंगे। तो colligative properties एक लैटिन वर्ड है, कॉली प्लस गेर, यानी कि टुगेदर। हम कह सकते हैं colligative properties number of particles को भी हम कहते हैं। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप हम एक एक करके सभी properties को देखते हैं। आज हम इस वीडियो में सिर्फ दो properties को डिस्कस करेंगे, दो आगे नेक्स्ट वाली वीडियो में होंगे, relative lowering of vapour pressure of the solvent and depression of the freezing point. तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि हम जानते हैं कि आ, किसी भी सॉल्यूशन का जो वेपर प्रेशर होगा वो in comparison to the solvent कम होता है। तो वेपर प्रेशर कम हो जाने की वजह से उसका यहाँ पर यही दिया हुआ है कि वेपर प्रेशर कैसे कम होता है। raoult's Law हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था, उसने बिल्कुल सीधे सीधे बताया था कि जो आपका लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर है वो जो सॉल्यूट पार्टिकल्स होता है उनकी कॉन्सेंट्रेशन के ऊपर डिपेंड रहता है, यानी कि सॉल्यूट की आइडेंटिटी इंडिपेंडेंट रहती है, यानी कि सॉल्यूट किस सब्सटेंस का है ये मैटर नहीं करता। चलिए अब इसका फॉर्मूला ड्राइव कर लेते हैं। जैसा कि हमने raoult's Law में देखा कि the partial pressure of the solute is directly proportional to the mole fraction of the solute present in the solution. तो जो एक्सप्रेशन हमारे पास आया था वो यहाँ पर ये आया था, P one is equals to X one P naught one. यहाँ पर पी नॉट वन आपका प्योर जो आपका सॉल्वेंट होता है उसका वेपर प्रेशर माना गया है। अब अगर हम कंपैरिजन देखें या डिफरेंस देखें सॉल्वेंट या सॉल्यूशन के वेपर प्रेशर का, तो हम इस इक्वेशन से निकाल सकते हैं। इस इक्वेशन में अब यहाँ पर P1 की जगह हम वही यहाँ की वैल्यू पुटअप करेंगे, इसको सॉल्व करते हुए हम आगे पहुँचेंगे, जिससे हमारे पास ये वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी। अब अगर किसी सॉल्यूशन के अंदर कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट है तो उसका वेपर प्रेशर कम हो जाएगा, ठीक है, और जो वेपर प्रेशर कम होगा वो डायरेक्टली डिपेंड करेगा उसके मोल फ्रैक्शन जो भी सॉल्यूशन के अंदर है उस सॉल्यूट का। तो यहाँ पर ये जो इक्वेशन आई है P naught one minus P one upon P naught one, ये बेसिकली आपका कहलाता है relative lowering of vapour pressure. यहाँ पर ये मेंशन भी किया हुआ है, और जो इक्वल होता है मोल फ्रैक्शन के, और मोल फ्रैक्शन एक्स टू होता है। एक्स टू को हमने यहाँ से with the help of this इसको हमने यहाँ पर एक्सटेंड कर दिया और यह हमारा फॉर्मूला बन गया। अब हम colligative Properties को डिस्कस कर रहे हैं, तो बेटा आप लोगों को एक चीज़ जान लेना बहुत ज़रूरी है कि हम एन टू जो है, यानी कि जो टू है वो हम यहाँ पर सॉल्यूट को देंगे और एन वन हम हमेशा सॉल्वेंट को देंगे। तो याद रखिएगा टू सॉल्यूट होता है और वन हम सॉल्वेंट को देते हैं। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ते हैं। तो लेकिन अगर हम एक सॉल्यूशन में बात करें तो जो नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल होता है वो in comparison to the number of moles of solvent के कंपैरिजन में बहुत कम होता है, इसलिए हम उसको यहाँ से नेग्लेक्ट कर देते हैं, जिसके बाद हमारी इक्वेशन ये हो जाएगी। अब हम एन, आपको पता है एन क्या होता है, given mass upon molar mass होता है। तो हम यहाँ पर इस फॉर्मूले को एक्सटेंड करेंगे, एन टू की जगह रखेंगे W two upon M two और एन वन की जगह रखेंगे हम W one upon M one. इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास ये इक्वेशन कुछ ऐसी आएगी। ये हमारा फॉर्मूला है जिसको हम यूज़ करेंगे। इस तरह के डेराइवेशन में दो तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहले तरह के क्वेश्चन में वो हमसे पूछता है कि कितना वेपर प्रेशर कम हुआ ये बताइए, और कई बार वो सॉल्यूट का मोलर मास भी पूछ लेता है। फॉर एग्जांपल हम आगे के इस न्यूमेरिकल में देखते हैं। The vapour pressure of pure benzene at a certain temperature is 0.850 bar. A non-volatile non-electrolyte solid weighing 0.5 gram when added to the 39 gram of the benzene, इसका मोलर मास 78 ग्राम है, तो वेपर प्रेशर सॉल्यूशन का 0.845 बार हो जाता है। तो उसने पूछा है कि सॉलिड सॉल्यूट का मोलर मास हमें कैलकुलेट करना है। तो देखिए यहाँ पर देख सकते हैं आप P naught one pure benzene का वेपर प्रेशर यहाँ पर दिया हुआ है 0.850 बार, और जब उसके अंदर हम सॉल्यूट ऐड, ऐड कर देंगे 0.5 ग्राम 39 ग्राम बेंजीन में, तो क्या होगा, उसका सॉल्यूशन का जो वेपर प्रेशर है वो घट जाएगा और हो जाएगा 0.845 बार। मोलर मास यहाँ पे दिया हुआ है, सॉल्यूट का मोलर मास 78 ग्राम है जो कि गिवन में है, और हमें एम टू निकालना है अब, ठीक है। तो हम वही ये वाली इक्वेशन जो है इसको हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। इसको यूज़ करके सारी की सारी वैल्यूज़ हम यहाँ रख देंगे तो एम टू हमें कैलकुलेट करना है, ये यहाँ पर रह जाएगा। इसको सॉल्व करेंगे हम पूरी इक्वेशन को तो हमारे पास आंसर आएगा 170 ग्राम पर मोल। तो इस तरीके से हम नंबर ऑफ जो मोलर मास होता है सॉल्यूट का, जो अननोन उसमें वो नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाला है उसका मोलर मास कैलकुलेट कर सकते हैं, या फिर वो पी नॉट वन या पी में से कुछ भी पूछ सकता है, सारी चीज़ें गिवन में देके, ठीक है। तो इस तरह के न्यूमेरिकल्स आप और with the help of the books देख लीजिएगा। उसके बाद नंबर टू हमारी colligative Properties है elevation of Boiling point, जिसका मतलब होता है Boiling point का बढ़ जाना। तो इससे पहले कि हम ये प्रोसेस देखें उससे पहले हमें Boiling point को समझ लेना बहुत ज़रूरी है। आप लोगों ने इसको पहले भी पढ़ा होगा। Boiling point को हम अलग-अलग तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। For example, boiling point of a solution is the temperature at which it start to boil. Number two definition, boiling point of the solution is that temperature in at which it start liquid states to the vapor stage, यानी कि वेपर में कन्वर्ट होता है। या तीसरी और जो सबसे इम्पोर्टेंट डेफिनेशन है जो आगे elevation of Boiling point में भी आपको हेल्प करेगी, वो ये है कि boiling point of a solution is that temperature at which its vapour pressure becomes equal to the atmospheric vapour pressure. Atmospheric vapour pressure हमारा यहाँ पर दिया हुआ है one point one, one point zero one three bar होता है। जब किसी लिक्विड को हम गर्म करते हैं तो धीरे-धीरे इसका वेपर प्रेशर बढ़ता है और जब one point zero one three bar हो जाता है तो वो उस पर बॉयल होना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो अब अभी डायग्राम आप ध्यान से देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है। यहाँ पर हम एक ग्राफ खींचेंगे वेपर प्रेशर और टेम्परेचर के केस में। अब हमारे पास हाँ यहाँ पर कोई सॉल्यूशन है, उसका वेपर प्रेशर मान लीजिए इतना है। जब हम उसको गर्म करना शुरू करते हैं तो उसका टेम्परेचर बढ़ता है, उसका वेपर प्रेशर भी बढ़ता है और यहाँ पे जाकर इक्वल हो जाता है वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर, यहाँ पर वो बॉयल हो जाता है। तो बेसिकली ये हमारा सॉल्वेंट का टेम्परेचर आ गया, जिसको हम टी नॉट बी से एक्सप्रेस कर रहे हैं। तो याद रखना टी नॉट बी आपके सॉल्वेंट का, प्योर सॉल्वेंट का Boiling point है। आगे अगर हम देखें तो अगर हम सॉल्वेंट में कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड करें तो उसका वेपर प्रेशर थोड़ा कम हो जाएगा और ये यहाँ के बजाय यहाँ आ जाएगा। देखिए यहाँ से दिखाया हुआ है। और जब हम इस सॉल्यूशन को गर्म करते हैं तो धीरे-धीरे उसका वेपर प्रेशर बढ़ता है और यहाँ पर आकर, अ, इक्वल हो जाता है vapour pressure atmospheric vapour pressure के। तो ये आपका Boiling point आ जाएगा सॉल्यूशन का। तो सॉल्यूशन का Boiling point यहाँ पर उसने एक्सप्रेस किया है टीबी से। तो आगे देखते हैं, अगर T naught B boiling point है प्योर सॉल्वेंट का और टीबी सॉल्यूशन का है, तो जो इंक्रीज हुआ Boiling point में हम उसको इस इक्वेशन से एक्सप्रेस कर सकते हैं। ये दिया हुआ है delta T B is equals to T B minus T naught B. इसी को बढ़े हुए Boiling point को हम कहते हैं elevation of Boiling point. तो उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। मेरी इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि वहाँ पर आपको ट्वेल्थ क्लास के chemistry के बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे जो कि प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं उनको।
वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे इसी तरह की और वीडियोस बनाने के लिए। और वीडियोस को स्किप ना करते हुए पूरी वीडियोस को देखिएगा अच्छे से समझ में आने के लिए। तो बेसिकली हमने जाना कि elevation of Boiling point क्या होता है और कैसे बढ़ता है, आपने देख लिया होगा। अब एक्सपेरिमेंटली अगर हम देखें किसी डाइल्यूट सॉल्यूशन के लिए जो elevation of Boiling point है, डेल्टा टी बी है, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मोलर कॉन्सेंट्रेशन के, यानी कि हम कह सकते हैं delta T B proportional to the molality. और यहाँ पर अब हम एक प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट लेंगे के बी, तो इक्वेशन हमारी हो जाएगा delta T B is equals to K B dot M. ठीक है, यहाँ पर मोलैलिटी आप जानते हैं क्या होता है, और जो के बी है इसको हम Boiling point elevation कांस्टेंट कहेंगे, या हम इसको मोलल एलिवेशन कांस्टेंट कहेंगे, या जो सबसे अप्रोप्रिएट नेम है वो इसका वो होता है इब्यूलियोस्कोपिक कांस्टेंट। इसकी वैल्यू यूनिट की किलोग्राम केल्विन पर मोल होता है, और हर एक सॉल्वेंट के लिए जो के बी की वैल्यू है वो आपको मैं बाद में दूसरी वीडियो में प्रोवाइड करा दूंगा वहाँ से। और वैसे न्यूमेरिकल में के बी की वैल्यू हमेशा गिवन होती है। तो स्टार्टिंग ऑफ दिस चैप्टर हमने देखा कि मोलालिटी क्या होता है। मोलालिटी होता है molar number of mole upon given mass. तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, नंबर ऑफ मोल को और फॉर्मूले को एक्सटेंड कर देंगे, W two upon M two, given mass upon molar mass upon mass of the solvent in K G. तो ग्राम में अगर दिया हुआ है तो डब्ल्यू वन अपॉन थाउजेंड करके हम आ जाएगा, तो ये हमारी मोलालिटी की इक्वेशन आ जाएगी। अब हम इस मोलालिटी की वैल्यू को इस इक्वेशन में रखेंगे। कैसे रखते हैं देखिए, delta T B K B already दिया हुआ है और ये इतना जो पोर्शन है वो हमने यहाँ से इसमें पुटअप कर दिया। तो इसको रीअरेंज करेंगे तो हमारे पास जो न्यूमेरिकल आएगा, फॉर्मूला आएगा, वो ये हो जाएगा M two equal to thousand multiply W two K B upon delta T B W one. यहाँ पे आप जान सकते हैं कि डब्ल्यू टू सॉल्यूट का पार्ट है, पार्टिकल है, के बी इबुलियोस्कोपिक कांस्टेंट है, delta T B elevation constant है, डब्ल्यू वन सॉल्वेंट का मास होता है। अब यहाँ पर वो यहाँ पर भी दो चीज़ें पूछता है वो अक्सर। सबसे पहले वो जो पूछता है वो ये पूछता है कि कितना elevation of Boiling point हुआ, यानी कि टेम्परेचर कितना बढ़ा Boiling point, और दूसरा कई बार वो मोलर मास भी कैलकुलेट करने को कह देता है। चलिए अब देखते हैं इसके बेस पर कुछ एग्जांपल। जैसे सबसे पहले ये क्वेश्चन है numerical, 18 gram of glucose, formula दिया हुआ ग्लूकोज का, is dissolve in 1 K G of water in a saucepan. At what temperature will water boil 1.013 bar, यानी कि किस टेम्परेचर पर इस बार पर वो बॉयल होगा, यानी कि ये इसका Boiling point है। मैंने अभी थ्योरी में आपको बताया अभी 1.013 एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है। वाटर के लिए केबी की वैल्यू यहाँ पर दी है उसने 0.52 kilogram K G kilo kelvin kilogram per mole. तो देखिए कैसे करते हैं इसको। सबसे पहले हम नंबर ऑफ मोल्स यहाँ पर गिवन दिया हुआ है 18 ग्राम, तो इसको नंबर ऑफ मोल में हम कैलकुलेट करेंगे। सबसे पहले हम नंबर ऑफ मोल निकालेंगे तो 18 अपॉन 180 ग्राम पर मोल, ये 180 इसका मोलर मास होता है, 0.1 आ जाएगा। और मास ऑफ सॉल्वेंट भी दिया हुआ है 1 के जी है, तो इसका जो मोलैलिटी आ जाएगी वो 0.1 मोल पर के जी आ जाएगी सीधे सीधे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
आगे बढ़ने पर हम ये फार्मूला लगाते हैं, भाई हमारे पास ईबुलियोस्कोपिक कांस्टेंट की वैल्यू है, मोलैलिटी हमने कैलकुलेट कर ली, के बी की वैल्यू यहाँ पर गिवन है 0.52 केल्विन किलोग्राम पर मोल और मोलैलिटी हमने कैलकुलेट की 0.1 मोल पर केजी, तो ये वैल्यू हमारे पास आ गई, यानी कि वो डेल्टा टीबी की वैल्यू 0.052 केल्विन है। 18 ग्राम ग्लूकोज डालने पर इतना उसका टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो उसने पूछा है कि किस टेम्परेचर पर सॉल्यूशन बॉयल होगा। तो आपको पता है कि जो वाटर का Boiling point होता है वो होता है 373.15 केल्विन। इतना टेम्परेचर वहाँ पर बढ़ा, एलिवेशन हुआ Boiling point में, तो उसको हम ऐड कर देंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा 373.202 केल्विन। तो उम्मीद है आपको न्यूमेरिकल समझ में आया होगा। यहाँ पर सीधा सीधा उसने दिया हुआ है इसलिए हमने कर दिया। दूसरा न्यूमेरिकल देखते हैं। दूसरे न्यूमेरिकल में भी उसने ऐसे ही पूछा है कि the Boiling point of benzene, ये प्योर सॉल्वेंट का इसने Boiling point दिया 353.23 kelvin. When 1.8 gram of non-volatile solute was dissolved in 90 gram of benzene, the boiling point is raised to 354.11 K। यानी कि इतना Boiling point सॉल्यूशन का हो जाता है। मोलर मास उसने पूछा है सॉल्यूट का, केबी की वैल्यू, इबुलियोस्कोपिक वैल्यू यहाँ पर उसने दिया है। तो सबसे पहले हमें डेल्टा टीबी निकालना होगा। उसने दिया है कि 353.23 केल्विन सॉल्यूशन का Boiling point होता है, सॉल्वेंट का, सॉरी बेंजीन का, और ये सॉल्यूशन का है, तो इसमें से घटाकर हम 0.88 केल्विन ये डिफरेंस निकाल लेंगे। ये वैल्यू आ गई आपकी डेल्टा टीबी की। अब फार्मूला आपके पास है यहाँ पर, सबसे पहले हम केबी की वैल्यू ऐड करेंगे, फिर डब्ल्यू टू ऐड करेंगे, फिर थाउजेंड न्यूमेरिकल में दिया हुआ है फार्मूले में, ये डेल्टा टीबी की वैल्यू और ये डब्ल्यू वन, ये 90 ग्राम दिया हुआ है। इसको सॉल्व करेंगे तो 58 ग्राम पर मोल आ जाएगा। तो ये मोलर मास है उस नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट का मोलर मास है। तो उम्मीद है आप लोगों को न्यूमेरिकल समझ में आया होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, उम्मीद है आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। आज हमने दो चीज़ें जानी Colligative Properties में। नंबर एक हमने देखा कि relative lowering of vapour pressure क्या होता है, और फिर हमने देखा इसके बिहाफ पर न्यूमेरिकल, और फिर हमने देखा elevation of Boiling point क्या होता है। हमने थ्योरी देखी, डायग्राम देखा, ग्राफ देखा और इसका जो ड्राइवेशन है वो देखा और न्यूमेरिकल देखा। बाकी के जो और न्यूमेरिकल्स होंगे इस वीडियो से रिलेटेड, इन टॉपिक से रिलेटेड, उनको आप अच्छे से with the help of the book देख लीजिएगा। अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आई है या आपको कोई कन्फ्यूज़न रह गई है या कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आई है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में, और वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो नाउ आज के लिए इतना ही। This is arshad inam, your host and दोस्त and your chemistry teacher, signing off today. Thank you and have a nice day.